हेलो स्टूडेंट, मैं शंकर कुमार, आप सभी का स्वागत है इस चैनल में। आज हम बताएंगे प्रश्नावली 4.1 का। तो यहाँ पे दिया है, जांच कीजिए कि क्या निम्न द्विघात समीकरण है। तो इनमें हमको जांच करना है, टोटल 8 सवाल है। तो सबसे पहले हम पहला सवाल सॉल्व करेंगे और जांच करेंगे कि इनमें से द्विघात समीकरण है या नहीं है। तो बहुत ही इम्पोर्टेंट क्वेश्चन ये एग्जाम से भी पूछे जाते हैं हर एक साल। और आप लोग इस चैनल पे जो नए हैं प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को दबाना मत भूलें। तो आइए हम सवाल पे चलते हैं। तो यहाँ पे सवाल दिया है, देखिए यहाँ पे दिया है सवाल में सबसे पहले हमको पहला सवाल बनाना है, पहला सवाल भी और दूसरा सवाल भी दिया है। तो सबसे पहले हमको फोकस करना है पहला सवाल पे, ठीक है। और पहला सवाल हम बनाना स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे देखिए एक्स प्लस वन का होल स्क्वायर बराबर टू कोस्ट एक्स माइनस थ्री है। तो ये जो है ए प्लस बी का होल स्क्वायर में है, हम आपको करके दिखा देते हैं। यहाँ पे लिखेंगे हल, तो ए प्लस बी का होल स्क्वायर के रूप में है, तो ए प्लस बी का होल स्क्वायर लिख लेना है। तो इसका लिखना ए स्क्वायर प्लस का B square plus two A B. तो ये सूत्र हो गया, ए प्लस बी का होल स्क्वायर में है। अब इस सवाल को हमको सॉल्व करना है। तो यहाँ पे लिख लेते हैं एक्स प्लस वन का होल स्क्वायर, तो यहाँ पे लिखेंगे इसका, तो ए स्क्वायर है तो ये ए के जगह पे एक्स है, तो यहाँ पे हो जाएगा एक्स का होल स्क्वायर। इसके बाद यहाँ पे है प्लस, तो प्लस का हो जाएगा बी का मान एक है तो यहाँ पे एक रख देंगे, होल स्क्वायर प्लस टू सूत्र से है तो टू लगा देंगे इंटू यहाँ पे ए का मान देखिए एक्स है तो यहाँ पे एक्स ले लेंगे। इसके बाद बी का मान देखिए वन है तो यहाँ पे ले लेंगे हम गुना में वन। इसके बाद जो है इजकल टू के बाद यहाँ पे देख सकते हैं आप, तो यहाँ पे है टू और एक्स माइनस थ्री यही है। इसके बाद यहाँ पे अब हमको करना क्या है, देखिए एक्स प्लस वन का होल स्क्वायर जो यहाँ पे जो हम किए हैं तो इसको हम सबसे पहले कर लेते हैं, बराबर का यहाँ पे होगा इम्प्लाइज का प्रयोग होगा। एक्स का स्क्वायर है तो एक्स स्क्वायर प्लस वन का स्क्वायर करेंगे तो वन ही होगा। इसके बाद प्लस है तो प्लस लगा दीजिए। इसके बाद है टू गुना एक्स गुना वन, तो यहाँ पे हो जाएगा टू एक्स, क्योंकि वन से गुना एक्स में तो एक्स, एक्स से गुना टू एक्स में एक्स, टू एक्स हो गया। और बराबर का है यहाँ पे दो से गुना होगा एक्स में दो एक्स, इसके बाद माइनस है तो माइनस लगा दीजिए। इसके बाद दो तिया छः। अब हमको यहाँ पे इम्प्लाइजाइड का प्रयोग करना है, तो एक्स स्क्वायर, ठीक है, यहाँ पे देखिए टू एक्स है और यहाँ पे भी टू एक्स है, तो टू एक्स और टू एक्स हम कटा सकते हैं। यहाँ पे कटा दीजिए, टू एक्स टू एक्स कट गया। इसके बाद बचा है प्लस का वन और ये माइनस का छः है, तो बराबर का इधर आएगा तो हो जाएगा प्लस का छः और बराबर का हो जाएगा जीरो। तो यहाँ पे फिर हो जाएगा एक्स स्क्वायर और छः और एक को जोड़ दीजिए, कितना हो जाएगा छः एक सात बराबर का जीरो। तो यहाँ पे हमको लिखना है द्विघात समीकरण है, द्विघात द्विघात समीकरण द्विघात समीकरण है, ठीक है। और चलते हैं अब दूसरा सवाल में। यहाँ पे दिया है एक्स स्क्वायर माइनस का टू एक्स बराबर का, फिर है कोष्ट में माइनस टू और फिर कोष्ट है थ्री माइनस एक्स। तो इसको सॉल्व कर लेते हैं। देखिए बहुत ही इजी तरह से हम इसको सॉल्व करेंगे। तो देखिए यहाँ पे दिया है दूसरा में, तो यहाँ पे लिखेंगे हल। हल लिखने के बाद यहाँ पे लिखेंगे जो सेम है उतार लेते हैं, एक्स स्क्वायर माइनस का टू एक्स और बराबर का, यहाँ पे देखिए माइनस का टू और गुना होगा थ्री से दो तिया छः, माइनस है तो माइनस का छः हो जाएगा यहाँ पे। इसके बाद है माइनस और माइनस को क्या करते हैं तो प्लस हो जाएगा, माइनस और माइनस प्लस, दो से गुना होगा एक्स में तो यहाँ पे दो एक्स हो जाएगा। इसके बाद जो है एक्स स्क्वायर माइनस का टू एक्स और ये जो प्लस का जो है यहाँ पे देख देख सकते हैं, ये प्लस का जो लगा हुआ है यहाँ पे, और बराबर के जब इधर रहेगा जो प्लस की संख्या इधर जब लाएंगे तो क्या हो जाएगा, माइनस का संख्या हो जाएगा, माइनस का टू एक्स। और यहाँ पे देखिए ये माइनस का छः है, बराबर के इधर लाएंगे तो ये हो जाएगा प्लस का छः।
ठीक है, और बराबर का यहाँ पे लिख दीजिए जीरो। ठीक, इसके बाद देखिए यहाँ पे एक्स स्क्वायर है तो एक्स स्क्वायर लगा दीजिए। यहाँ पे माइनस माइनस होता है माइनस, लेकिन जुड़ जाएगा, लेकिन चिन्ह जो है इसका नहीं बदलेगा। टू एक्स और टू एक्स माइनस का फोर एक्स ही रहेगा। ठीक है, और यहाँ पे प्लस का छः है तो प्लस का छः बराबर का जीरो, ये भी द्विघात समीकरण है। तो हमको यहाँ पे लिखना है द्विघात द्विघात समीकरण, द्विघात समीकरण है। ठीक है, ऐसे हमको बनाना है एग्जाम में भी। और इसको उतार लीजिए। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन को दबाना मत भूले, ताकि सबसे पहला वीडियो आप तक ज़रूर पहुंचे।